हेलो, नमस्ते बच्चों। आज हम करेंगे पाठ सत्रह हिंदी में इनसे सीखो। कविता है। पीछे भी मैंने आपको ये नंबरिंग जो थी ना, सीरियल नंबर गलत हो गए थे नोटबुक बुक के अंदर। ये पाठ सत्रह है, अठारह नहीं है, तो इसको हम सत्रह ही मानेंगे। कुछ यहाँ पर शब्द दिए जाते हैं कठिन, जो हम पहले पढ़ते हैं, फिर उसके बाद पूरा पाठ पढ़ते हैं। हंसना, डालियों, मेहनत, भौरों, मंजिल, बिछुड़े, रहा, किरणों। ये कठिन शब्द हैं, तो इनमें हमने अक्षरों का, मात्राओं का, बिंदियों का बहुत ध्यान रखना है। अब ये कविता को पढ़ेंगे ध्यान से। फूलों से नित हंसना सीखो, भौरों से नित गाना, आम की डालियों से सीखो, फल पाकर झुक जाना। फूल जो है ना, जब खिल जाते हैं ऐसे तो मुस्कुरा रहे होते हैं, तो हमें इनसे ये शिक्षा मिलती है कि हमें इनकी तरह हंसना सीखना है, मुस्कुराते रहना है। भौरे भौरे जो होते हैं गुनगुनाते रहते हैं हमेशा। जब भी आप देखेंगे तो चलेंगे, उड़ते हैं ना, तो इनके गूंजने की आवाज आती है, भौंवरा गीत गाता रहता है। आम जब डालियों पर लग जाते हैं तो उसकी डालियां क्या होती हैं, झुक जाती हैं। इस तरह से हमें भी आम की डालियों से क्या सीखना है, फल पाकर झुक जाना। यानी कि हमें जो भी काम करते हैं उसका फल मिलता है अच्छा, तो हम बड़े हो जाते हैं तो हमें झुकना है, झुक कर रहना है, कमर को नहीं झुकाना, यानी कि हर एक बड़े व्यक्ति के आगे झुक कर रहना है। फूलों से नित हंसना सीखो, भौरों से नित गाना, आम की डालियों से सीखो, फल पाकर झुक जाना। मुर्गे की बोली से सीखो, जगना और जगाना। मुर्गा जो होता है ना, सुबह चार बजे ही बांग देने लग जाता है, तो मुर्गे की बोली से क्या सीखना है, जगना और जगाना। वो अपना अलार्म की तरह होता है मुर्गा, वो सबको कुकड़ों को बोलकर जगा देता है। चींटी के कामों से सीखो, मेहनत करके खाना। आपने कभी देखा है चींटी जब लाइन में चल रही होती हैं तो कोई भी चीनी का दाना हो या कोई भी अन्न का दाना हो, कुछ भी हो, वो मेहनत करके लेके जाती हैं अपना। तो चींटी के कामों से सीखो, मेहनत करके खाना। धुएं से हम सब सीखें, ऊंची मंजिल पाना। धुआं जो है हमेशा ऊंचा उठता है, कभी नीचे की तरफ नहीं आता। पानी नीचे की तरफ से आ, आता है, ऊपर से नीचे। अब जो आग है और उसका धुआं है, उस वो ऊपर की तरफ जाता है। सूरज की किरणों से सीखें, जगमग जग कर जाना। यानी सूरज हमें क्या देता है, रोशनी देता है, तो हमें उससे जगमग करना सीखना है।
सुई और धागे से सीखो, बिछुड़े गले लगाना। यानी कि सुई और धागा क्या करता है? जब कोई कपड़ा फट जाता है, सुई धागे से हम सिलते हैं ना तो दोनों को मिला देता है। यानी कि सुई और धागे से सीखो, बिछुड़े गले लगाना। दिए और बाती से सीखो, सबको राह दिखाना। दिया और बाती मिलकर क्या करते हैं? रोशनी देते हैं, यानी कि सबको राह दिखाते हैं, अंधेरे में रोशनी करते हैं। अब हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। पहले शब्द अर्थ पढ़ेंगे। नित नित का अर्थ है प्रतिदिन। डाली का अर्थ है टहनी। राह मीन्स रास्ता। मंजिल का <coughs> अर्थ है लक्ष्य। जग मीन संसार। मेहनत, परिश्रम। ये आपने शब्दार्थ भी लिखने हैं, ठीक है? ये मौखिक प्रश्न होते हैं जो हम अपने आप ऐसे ही पढ़ लेते हैं। फूल किस किस काम आते हैं? फूल हमें सुगंधी देते हैं और कई दवाइयां बनाने के काम भी आते हैं। सवेरे बांग लगाकर कौन जगाता है? सवेरे बांग लगाकर मुर्गा जगाता है। सुई और धागा बिछड़ों को कैसे मिलाता है? दोनों को कैसे मिला देता है? जैसे सुई और धागे से हम कपड़ा सिलते हैं, वह दोनों को जोड़ देता है। लिखित प्रश्न करेंगे अब। फूलों से हम क्या सीख सकते हैं? फूलों से हम हंसने की सीख ले सकते हैं। फूलों से हमें क्या करना है? हंसना सीखना है। चींटी हमें क्या शिक्षा देती है? चींटी हमें मेहनत करके खाने की शिक्षा देती है, क्योंकि बिना मेहनत के नहीं लेती है कि बैठी रहती है और उसे खाना मिल जाएगा। चींटी स्वयं मेहनत करती है, तो हमें उससे ये शिक्षा मिलती है कि मेहनत करके खाएं। दिया और बाती मिलकर क्या करते हैं? दिया और बाती मिलकर सबको राह दिखाते हैं। राह मीन्स रास्ता। धुएं से हम क्या सीख सकते हैं? धुएं से हम ऊंची मंजिल पाना सीख सकते हैं कि जो हमारा लक्ष्य है हमें वहां पर पहुंचना है। अब अगला अभ्यास करेंगे। इसमें खाली स्थान है और वाक्य बनाने हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। डैश की बोली से सीखे जगना और जगाना। चींटी से या मुर्गे से? तो मुर्गे, मुर्गे की बोली से सीखे। दो ऑप्शन दिए गए हैं तो इसमें से ढूंढना है। जगना और जगाना। डैश से हम सीखें ऊंची मंजिल पाना। किससे? धुएं से या सूरज से? धुएं से। तो हमने ऑप्शन लिखा यहाँ पर सही। धुएं से हम सीखें ऊंची मंजिल पाना। डैश और बाती से सीखे जगमग जग कर जाना। किससे सीखेंगे? दिया से। दिया और बाती। सूरज से भी रोशनी होती है, लेकिन यहाँ पर बाती के साथ क्या आएगा? दिया। दिया और बाती से सीखें जगमग जग कर जाना। जग मीन संसार।
निम्नलिखित शब्दों को अपने बनाए हुए वाक्यों में प्रयोग कीजिए। आप अपना वाक्य भी बना सकते हैं, यहाँ लिखा है ना अपने बनाए हुए। तो आप अगर ऐसे ही लिखेंगे तो जो मैंने बताया वही हो जाएगा। तो आप अपना वाक्य भी कोई बना सकते हैं। मेहनत, चींटी हमें मेहनत करके खाना सिखाती है। हमें हर काम में मेहनत करनी चाहिए, पढ़ने के लिए मेहनत करनी चाहिए, खेलने के लिए भी मेहनत करनी पड़ती है, खाने के लिए भी। तो कोई भी काम करते हैं तो उसके लिए मेहनत की आवश्यकता होती है। जगमग, रात को आकाश में तारे जगमग करते हैं। तो जगमग को अंडरलाइन करेंगे, जो हम वाक्य वाला शब्द भरते हैं ना तो उसको अंडरलाइन भी करना है। मंजिल, मेहनत करने पर मंजिल मिल ही जाती है। हंसना हंसना स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। अब भाषा व्याकरण का काम करेंगे। निम्नलिखित शब्दों से मिलते जुलते शब्द कविता से छांट कर लिखिए। जैसे गाना, क्या आ जाएगा इसका? मिलते जुलते शब्दों में बजाना, खाना, पाना, लगाना, बनाना। तो जो तो यहाँ पर होती है, वहाँ पर हमें वही लगानी है। जाना, आना, जगना, जगाना, दिखाना, खिलाना। तो सब में ना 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 वाली तुक वाले शब्द आए हैं। तो हमने जैसे दिखाना, खिलाना तो यहाँ छोटी की मात्रा वाला है तो वो लगा दिया। जगना, जगाना, आना, जाना, ये तुक वाले शब्द हैं मिलते जुलते। निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। विलोम मीन्स उल्टे अर्थ वाले। जैसे रोशनी का उल्टा क्या होगा? अंधेरा। धरती, अंबर। ऊँची, नीची। अगर यहाँ ऊँचा होता तो नीचा। जीवन, मरण। नया, पुराना। देना, लेना। ये विपरीत शब्द है। अब इसमें एक अंतिम प्रश्न है, प्रकृति के निम्नलिखित अंगों को उनके द्वारा दी जाने वाली चीजों से मिलाइए। यानी कि प्रकृति ने हमें जो चीजें दी हैं उसके साथ उनका क्या संबंध है। सूरज क्या देता है? रोशनी, ये मैच किया हुआ है। पेड़, पेड़ क्या देते हैं? छाया। धरती क्या देती है? धरती पर अन्न उगाते हैं। वायु जीवन देता है। तो ये हमने मैच कर दिया। ये वाला काम बुक में करना है और बाकी सारा काम आप बच्चों ने यहाँ प्रश्न उत्तर से लेकर विलोम शब्द तक से सारा काम शब्द अर्थ भी करने हैं और प्रश्न उत्तर से लेकर विलोम शब्द तक सारा काम अपनी नोटबुक में सुंदर सुंदर करना है। ठीक है बच्चों, ओके बाय।